सवाल शून्य डिग्री अक्षांश और शून्य डिग्री देशांतर स्थित है। ए. अटलांटिक महासागर, बी. आर्कटिक महासागर, सी. हिंद महासागर, डी. प्रशांत महासागर। सही उत्तर है ए. अटलांटिक महासागर। सवाल विषुवत रेखा और प्रधान याम्योत्तर का प्रतिच्छेदन बिंदु स्थित है। ए. अटलांटिक महासागर, बी. घाना, सी. मोरक्को, डी. प्रशांत महासागर। सही उत्तर है ए. अटलांटिक महासागर। सवाल किसी स्थान की सही अक्षांशीय स्थिति संभव हो सकती है। ए. इक्यानवे उत्तर, ख पैतालीस पूर्व, ग पैतालीस दक्षिण, द इक्यानवे पश्चिम। सही उत्तर है ग पैतालीस दक्षिण। सवाल निम्नलिखित शहरों में से कौन सा सबसे दूर उत्तर में स्थित है? ए. बीजिंग, बी. नई Delhi, C. New York, D. Rome. सही उत्तर है डी. रोम। सवाल निम्नलिखित आकृति में दिए गए भौगोलिक विवरण पर विचार करें। उपरोक्त आंकड़े में ए द्वारा चिन्हित बिंदु देशों को इंगित करता है। ए. उत्तरी अमेरिका, बी. दक्षिण America, C. Europe, D. Asia. सही उत्तर है सी. यूरोप। सवाल किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार है। ए. देशांतर, बी. अक्षांश, सी. अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, डी. प्राइम मेरिडियन। सही उत्तर है डी. प्राइम मेरिडियन। सवाल प्रधान याम्योत्तर रेखा नहीं गुजरती है। A. Algeria, B. France, C. Niger, D. Spain. सही उत्तर है सी. नाइजर। सवाल निम्नलिखित में से किस शहर में किसी भी पल में अन्य तीन शहरों के समान घड़ी का समय नहीं होता है? A. London, UK, B. Lisbon, Portugal, C. Accra, Ghana, D. Addis Ababa, Ethiopia.
सही उत्तर है डी अदीस अबाबा, इथियोपिया। सवाल अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है। A Africa, B Asia, C प्रशांत महासागर, डी अटलांटिक महासागर। सही उत्तर है सी प्रशांत महासागर। सवाल यदि पृथ्वी के घूमने की दिशा उलट दी जाए तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर दोपहर होने पर आईएसटी क्या होना चाहिए? ए साढ़े छह बजे, बी साढ़े पाँच बजे, सी शाम के साढ़े छह बजे, डी शाम के साढ़े पाँच बजे। सही उत्तर है ए साढ़े छह बजे। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा जलडमरू मध्य अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सबसे निकट है? ए मलक्का जलडमरू मध्य, बी बेरिंग जलडमरू मध्य, सी फ्लोरिडा की जलडमरू मध्य, डी जिब्राल्टर की जलडमरू मध्य। सही उत्तर है बी बेरिंग जलडमरू मध्य। सवाल पश्चिम की ओर चलने वाले एक जहाज का कप्तान स्थानीय समय 10 बजे बजे सोमवार को 90 बजे रिकॉर्ड करता है। डब्ल्यू यदि जहाज की गति पृथ्वी के घूमने की गति के समान है तो निम्न में से कौन सा स्थानीय समय और दिन कप्तान द्वारा अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर मिलेगा? ए चार बजे बजे सोमवार, बी दस बजे बजे सोमवार, सी दस बजे बजे मंगलवार, डी शाम के चार बजे बजे मंगलवार। सही उत्तर है बी दस बजे बजे सोमवार। सवाल एक जहाज को कम से कम समय में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए किस रास्ते का अनुसरण करना चाहिए? ए समुद्र या महासागरीय धारा, बी सागर हवा, सी मेरिडियन, डी देशांतर। सही उत्तर है सी मेरिडियन। सवाल भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से नहीं गुजरती है? A Kenya, B Mexico, C Indonesia, D Brazil.
सही उत्तर है बी मैक्सिको। सवाल भूमध्य रेखा गुजरती है। A Cameroon, B Costa Rica, C Kenya, D Venezuela. सही उत्तर है सी केन्या। सवाल पृथ्वी की भूमध्य रेखा की कुल लंबाई लगभग है। ए 6400 किलोमीटर, बी 12800 किलोमीटर, सी 40000 किलोमीटर, डी 5000 किलोमीटर। सही उत्तर है सी चालीस हजार किलोमीटर। सवाल भूमध्य रेखा निम्नलिखित देशों के किस समूह से होकर गुजरती है? ए ब्राजील, जाम्बिया और मलेशिया, बी कोलंबिया, केन्या और इंडोनेशिया, सी ब्राजील, सूडान और मलेशिया, डी वेनेजुएला, इथियोपिया और इंडोनेशिया। सही उत्तर है बी कोलंबिया, केन्या और इंडोनेशिया। सवाल वह अक्षांश जिस पर तापमान का वार्षिक परास न्यूनतम रहता है। ए भूमध्य रेखा, बी कर्क रेखा, सी मकर रेखा, डी उत्तरी ध्रुव सर्कल। सही उत्तर है ए भूमध्य रेखा। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा शहर भूमध्य रेखा के सबसे नजदीक है? A Colombo, B Jakarta, C Manila, D Singapore. सही उत्तर है डी सिंगापुर। सवाल भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों निम्नलिखित महाद्वीपों में से किस एक से होकर गुजरती हैं? A Africa, B Asia, C उत्तरी अमेरिका, डी दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है ए अफ्रीका। सवाल निम्नलिखित में से कौन से देश भूमध्य रेखा पर स्थित हैं? एक ब्रुनाई, दो कोलंबिया, तीन केन्या, चार वेनेजुएला। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए एक और दो, बी दो और तीन, सी तीन और चार, डी एक और चार।
सही उत्तर है बी दो और तीन। सवाल कर्क रेखा नहीं गुजरती है। ए मिस्र, बी भारत, सी ईरान, डी म्यांमार। सही उत्तर है सी ईरान। सवाल मकर रेखा नहीं गुजरती है। A Bolivia, B Paraguay, C Argentina, D Brazil. सही उत्तर है ए बोलीविया। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी घटना भारत में होती है जब सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकता है? ए उत्तर पश्चिम भारत पर उच्च दबाव विकसित होता है। बी उत्तर पश्चिम भारत पर कम दबाव विकसित होता है। सी उत्तर पश्चिम भारत पर दबाव में कोई परिवर्तन नहीं होता है। डी उत्तर पश्चिम भारत में तापमान बढ़ता है। सही उत्तर है ए उत्तर पश्चिम भारत पर उच्च दबाव विकसित होता है। सवाल वर्ष भर में दिन और रात कहाँ बराबर होते हैं? ए उत्तरी ध्रुव, बी दक्षिणी ध्रुव, सी भूमध्य रेखा, डी कहीं नहीं। सही उत्तर है सी भूमध्य रेखा। सवाल उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म संक्रांति के समय दिन की लंबाई 12 घंटे होगी। ए कर्क रेखा, बी मकर रेखा, सी आर्कटिक सर्कल, डी भूमध्य रेखा। सही उत्तर है डी भूमध्य रेखा। सवाल किस स्थिति को दिन और रात समान अवधि के होते हैं? ए 22 जून, बी 23 सितंबर, सी 22 दिसंबर, डी 21 फरवरी। सही उत्तर है बी 23 सितंबर। सवाल विषुव वर्ष में दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं पर होता है। ए 21 मार्च और 23 सितंबर, बी 22 फरवरी और 23 अगस्त, सी 15 अक्टूबर और 23 अप्रैल, डी 22 जुलाई और 22 दिसंबर।
सही उत्तर है ए 21 मार्च और 23 सितंबर। सवाल उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे छोटा दिन होता है। ए 21 दिसंबर, बी 22 दिसंबर, सी 21 जून, डी 22 जून। सही उत्तर है बी 22 दिसंबर। सवाल उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। ए 21 मई, बी 21 जून, सी 22 दिसंबर, डी 25 दिसंबर। सही उत्तर है बी 21 जून। सवाल निम्न में से कौन सा वर्ष का सबसे लंबा दिन है? ए 22 जुलाई, बी 25 दिसंबर, सी 21 जून, डी 23 मार्च। सही उत्तर है सी 21 जून। सवाल दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। ए 22 जून, बी 22 दिसंबर, सी 21 मार्च, डी 22 सितंबर। सही उत्तर है बी 22 दिसंबर। सवाल ग्रीष्म संक्रांति हर साल होती है। ए 23 सितंबर, बी 21 मार्च, सी 4 जुलाई, डी 21 जून। सही उत्तर है डी 21 जून। सवाल निम्नलिखित में से किस तिथि को दोपहर के समय आपकी छाया सबसे छोटी होती है? ए 25 दिसंबर, बी 21 मार्च, सी 21 जून, डी 14 फरवरी। सही उत्तर है सी 21 जून। सवाल निम्नलिखित में से किस विद्वान ने सुझाव दिया है कि पृथ्वी की उत्पत्ति गैसों और धूल के कणों से हुई है? A James Jeans, B H Alfvén, C F Hoyle, D O Schmidt. सही उत्तर है डी ओ शमिट। सवाल पृथ्वी की आयु ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? ए जीवाश्मों की उम्र के लिए carbon dating, B germanium dating, C uranium dating, D उपरोक्त सभी।
सही उत्तर है सी, यूरेनियम डेटिंग। सवाल डायनासोर का काल क्या था? ए, पाँच करोड़ साल पहले, बी, अठारह करोड़ साल पहले, सी, चालीस करोड़ साल पहले, डी, अस्सी करोड़ साल पहले। सही उत्तर है ए, पाँच करोड़ साल पहले। सवाल महाद्वीप किसके कारण अलग हुए हैं? ए, ज्वालामुखी विस्फोट, बी, टेक्टोनिक गतिविधियों, सी, चट्टानों की तह और दोष, डी, उपरोक्त सभी। सही उत्तर है बी, टेक्टोनिक गतिविधियों। सवाल बृहत हिमयुग का संबंध है A, Pleistocene, B, Oligocene, C, Holocene, D, Eocene. सही उत्तर है ए, प्लेस्टोसिन। सवाल निम्नलिखित में से किस अवधि को आमतौर पर लिटिल आइस एज माना जाता है? ए, 750 एडी 850 एडी, बी, 950 एडी 1250 एडी, सी, 1650 एडी 1870 एडी, डी, 8000 से 10000 साल बीपी वर्तमान से पहले। सही उत्तर है सी, 1650 एडी 1870 एडी। सवाल भारत प्राचीन गोंडवाना लैंड सुपरकॉन्टिनेंट का हिस्सा था। इसमें वर्तमान के निम्नलिखित भूभाग शामिल हैं। ए, दक्षिण America, B, Africa, C, Australia, D, उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी, उपरोक्त सभी। सवाल पृथ्वी पर मूल रूप से केवल एक ही विशाल भूभाग था जिसे जाना जाता है। A, Panthalassa, B, Pangaea, C, Laurasia, D, Gondwana भूमि। सही उत्तर है बी, पैजिया। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी निरंतरता गोंडवाना लैंड का हिस्सा नहीं थी? ए, उत्तरी अमेरिका, बी, दक्षिण America, C, Africa, D, Australia.
सही उत्तर है ए, उत्तरी अमेरिका। सवाल पृथ्वी पर जीवन के अस्तित्व का प्रथम जीवाश्म प्रमाण है। ए 0.3 मिलियन साल पहले, बी 3.5 मिलियन साल पहले, सी 5 मिलियन साल पहले, डी 10 मिलियन वर्ष पहले। सही उत्तर है बी 3.5 मिलियन साल पहले। सवाल फोल्डिंग का परिणाम है ए एपिरोजेनिक बल, बी कोरियोलिस बल, सी ओरोजेनिक बल, डी एक्सोजेनिक बल। सही उत्तर है सी ओरोजेनिक बल। सवाल प्रधान याम्योत्तर गुजरती है। एक अल्जीरिया, दो फ्रांस, तीन नाइजीरिया, चार पुर्तगाल। सही उत्तर का चयन करने के लिए नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करें। कोड ए एक और दो, बी दो और तीन, सी तीन और चार, डी एक और तीन। सही उत्तर है ए एक और दो। सवाल निम्न में से किस स्थान का समय जीएमटी के समय के बराबर है? एक अकरा, दो डबलिन, तीन मैरिड, चार लिस्बन। सही उत्तर का चयन करने के लिए नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करें। कोड ए एक दो और तीन, बी एक तीन और चार, सी एक दो और चार, डी दो तीन और चार। सही उत्तर है सी वन दो और चार। सवाल निम्नलिखित देशों का मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से आगे या पीछे है, जो इस बात पर निर्भर करता है कि वे ग्रीनविच से गुजरने वाले देशांतर के पूर्व या पश्चिम हैं। एक क्यूबा, दो ग्रीस, तीन इराक, चार कोस्टा रिका, पाँच जापान। निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रमिक क्रम जीएमटी के आगे से पीछे तक उनके मानक समय के अनुसार देशों की सही व्यवस्था देता है? ए पाँच तीन दो एक चार, बी दो चार एक तीन पाँच, सी चार एक तीन दो पाँच, डी तीन पाँच चार एक दो।
सही उत्तर है ए फाइव थ्री टू वन चार। सवाल निम्नलिखित देशों के बारे में सोचिए। एक, ऑस्ट्रेलिया दो, नामीबिया तीन, ब्राजील चार, चिली मकर रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर गुजरती है? कोड ए, केवल एक, बी, दो, तीन और चार, सी, एक, दो और तीन, डी, एक, दो, तीन और चार। सही उत्तर है डी, वन, टू, तीन और चार। सवाल निम्नलिखित में से किस घटना ने जीवों के विकास को प्रभावित किया होगा? एक, महाद्वीपीय बहाव दो, हिमनदी चक्र। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, न तो एक और न ही दो। सही उत्तर है सी, एक और दो दोनों। सवाल निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक, विद्युत चुंबकीय विकिरण दो, भूतापीय ऊर्जा तीन, गुरुत्वाकर्षण बल चार, प्लेट की गति पाँच, पृथ्वी का परिक्रमण छह, पृथ्वी का परिक्रमण। उपरोक्त में से कौन पृथ्वी की सतह पर गतिशील परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार है? ए, एक, दो, तीन और चार, बी, एक, तीन, पाँच और छह, सी, दो, चार, पाँच और छह, डी, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह। सही उत्तर है डी, वन, टू, थ्री, फोर, पाँच और छह। सवाल आग्नेय चट्टानों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए, इनमें बहुत कम जीवाश्म है। बी, उनके पास पानी के लिए झरझरा है। सी, वे क्रिस्टल और गैर क्रिस्टल दोनों हैं। डी, इन चट्टानों में कोई सिलिका नहीं है। सही उत्तर है सी, वे क्रिस्टल और गैर क्रिस्टल दोनों हैं। सवाल निम्नलिखित में से किस चट्टान में जीवाश्म होने की संभावना नहीं है? A, conglomerate, B, granite, C, shale, D, बलुआ पत्थर।
सही उत्तर है बी ग्रेनाइट। सवाल अवसादी चट्टानों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए. ये ऐसी चट्टानें हैं जिनकी संरचना तापमान और दबाव पर निर्भर करती है। बी. ये चट्टानें क्रिस्टल हैं। सी. ये चट्टानें परतों में निक्षेपित होती हैं। डी. इन चट्टानों को पानी में नहीं बनाया जा सकता है। सही उत्तर है सी. ये चट्टानें परतों में निक्षेपित होती हैं। सवाल बलुआ पत्थर परतदार चट्टान है क्योंकि ए. ये रेगिस्तान में बनता है। बी. ये गर्मी के कारण बनता है। सी. ये पानी के नीचे बनता है। डी. ये पहाड़ पर बना है। सही उत्तर है सी. ये पानी के नीचे बनता है। सवाल कायातृत शैलों की उत्पत्ति शैल से होती है। ए. आग्नेय, बी. अवसादी, सी. आग्नेय और अवसादी दोनों, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है सी. आग्नेय और अवसादी दोनों। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है? ए. संगमरमर, B. Quartzite, C. Slate, D. Granite. सही उत्तर है डी. ग्रेनाइट। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा समूह से संबंधित नहीं है? ए. गनीस, बी. बलुआ पत्थर, सी. चूना पत्थर, डी. शेल। सही उत्तर है ए. गनीस। सवाल अवसादी चट्टानों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक. तलछटी चट्टानें पृथ्वी की सतह पर हाइड्रोलॉजिकल सिस्टम द्वारा बनती हैं। दो. अवसादी चट्टानों के निर्माण में पहले से मौजूद चट्टानों का अपक्षय शामिल है। तीन. अवसादी चट्टानों में जीवाश्म होते हैं। चार. अवसादी चट्टानें आमतौर पर परतों में होती हैं। इनमें से कौन से कथन सही हैं? ए. एक और दो, बी. एक और चार, सी. दो, तीन और चार, डी. एक, दो, तीन और चार।
सही उत्तर है डी वन, टू, तीन और चार। सवाल पृथ्वी के अंदर पाए जाने वाले गलित पदार्थ को कहते हैं। A lava, B basalt, C obsidian, D उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सवाल लावा के जमने से पृथ्वी के अंदर बनने वाली चट्टान कहलाती है। ए प्लूटोनिक चट्टानें, बी ज्वालामुखी चट्टानें, सी रूपांतरित चट्टानें, डी तलछटी चट्टानें। सही उत्तर है ए प्लूटोनिक चट्टानें। सवाल ज्वालामुखियों से सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाली गैस है। ए जल वाष्प, B helium, C sulphur dioxide, D carbon dioxide. सही उत्तर है ए जल वाष्प। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है? A Mount Pinatubo, B Mount Kilimanjaro, C Mount Taal, D Mount Cotopaxi. सही उत्तर है डी माउंट कोटोपैक्सी। सवाल ज्वालामुखी उद्गार नहीं होते हैं। ए बाल्टिक सागर, बी काला सागर, सी कैरेबियन सागर, डी कैस्पियन सागर। सही उत्तर है ए बाल्टिक सागर। सवाल माउंट एटना है। ए एक पहाड़, बी एक पर्वत शिखर, सी एक ज्वालामुखी, डी एक पठार। सही उत्तर है सी एक ज्वालामुखी। सवाल सेंट हेलेंस पर्वत कहाँ स्थित है? ए मिर्च, B Japan, C Philippines, D संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। सही उत्तर है डी संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। सवाल मोना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है। A Alaska, B Hawaii, C Italy, D Japan.
सही उत्तर है बी हवाई। सवाल मोना लोआ उदाहरण है। ए सक्रिय ज्वालामुखी, बी निष्क्रिय ज्वालामुखी, सी मृत ज्वालामुखी, डी ज्वालामुखी क्षेत्र में पठार। सही उत्तर है ए सक्रिय ज्वालामुखी। सवाल अफ्रीका की सबसे ऊंची पर्वत चोटी किलिमंजारो स्थित है। A Kenya, B Malawi, C Tanzania, D Zambia. सही उत्तर है सी तंजानिया। सवाल किलिमंजारो है ए एक ज्वालामुखी, बी द्वीप, सी चोटी, चालक। सही उत्तर है एक ज्वालामुखी। सवाल किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का लाइट हाउस कहा जाता है? A Etna, B Pele, C Stromboli, D Vesuvius. सही उत्तर है सी स्ट्रोम्बोली। सवाल स्ट्रोम्बोली है ए एन ए निष्क्रिय ज्वालामुखी, बी सक्रिय ज्वालामुखी, सी विलुप्त ज्वालामुखी, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी सक्रिय ज्वालामुखी। सवाल सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है। A Cotopaxi, B Fujiyama, C Kilauea, D Vesuvius. सही उत्तर है सी किलाउआ। सवाल निम्नलिखित में से कौन से सक्रिय ज्वालामुखी हैं? एक एकोनकागुआ, दो कोटोपैक्सी, तीन एटना, चार फुजियामा। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। ए एक और दो, बी तीन और चार, सी एक दो और तीन, डी दो तीन और चार। सही उत्तर है डी टू तीन और चार। सवाल निम्नलिखित में से कौन से सक्रिय ज्वालामुखी हैं? एक एकोनकागुआ, दो एटना, तीन किलिमंजारो, चार वेसुवियस। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। ए एक और दो, बी एक और तीन, सी दो और तीन, डी दो और चार।
सही उत्तर है डी दो और चार। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची I A Etna, B Vesuvius, C Erebus, D Cotopaxi. सूची दो वन रॉस द्वीप दो इक्वाडोर तीन इटली चार Sicily. Code A B C D A एक दो तीन चार बी चार तीन एक दो सी तीन चार दो एक डी चार तीन दो एक। सही उत्तर है बी चार तीन एक दो। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई ज्वालामुखी A Mount Rainier, B Etna, C Parícutin, D Taal. सूची दो देश एक इटली दो मैक्सिको तीन फिलीपींस चार USA. Code A B C D A चार दो एक तीन बी चार एक दो तीन सी दो एक चार तीन डी चार तीन दो एक। सही उत्तर है बी चार एक दो तीन। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची I A Mount Kinabalu, B Elburz, C Aconcagua, D Kilimanjaro. सूची दो वन अर्जेंटीना दो मलेशिया तीन तंजानिया चार Iran. Code A B C D A एक चार दो तीन बी तीन दो एक चार सी दो चार तीन एक डी दो चार एक तीन।
सही उत्तर है डी दो चार एक तीन। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई ज्वालामुखी ए सबनकिया B Mount Etna C Colima D Merapi. सूची दो देश एक इटली दो पेरू तीन इंडोनेशिया चार Mexico code A B C D A तीन एक चार दो बी तीन दो एक चार सी दो एक चार तीन डी चार तीन दो एक। सही उत्तर है सी दो एक चार तीन। सवाल रिक्टर स्केल का प्रयोग मापने के लिए किया जाता है। ए भूकंप की तीव्रता, बी महासागर की गहराई, सी अंतरिक्ष यान का वेग, डी एक इमारत की ऊंचाई। सही उत्तर है ए भूकंप की तीव्रता। सवाल भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। ए रिक्टर पैमाने पर, बी केल्विन पैमाने पर, सी डेसिबल में, डी पास्कल में। सही उत्तर है ए रिक्टर पैमाने पर। सवाल भूकंप के दौरान किस प्रकार की तरंगें उत्पन्न होती हैं? A B S, B A B, C R S, D P S. सही उत्तर है डी पी एस। सवाल सीस्मोमीटर उपाय ए दिल की धड़कन, बी पेड़ों की ऊंचाई, सी भूकंप, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है सी भूकंप। सवाल सुनामी शब्द निम्नलिखित में से किस भाषा से संबंधित है? ए अरबी, बी जापानी, सी हिब्रू, डी लैटिन। सही उत्तर है बी जापानी।
सवाल 2004 के हिंद महासागर भूकंप और इसके परिणामस्वरूप सुनामी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए. भूकंप की उत्पत्ति सबडक्शन जोन के साथ लगभग 1200 किलोमीटर की फॉल्ट लाइन के 15 मीटर तक खिसकने के कारण हुई, जहां इंडिया प्लेट बर्मा प्लेट को सुंडा ट्रेंच में घटाती है। बी. परिणामी सुनामी ने इंडोनेशिया के तट से लेकर अफ्रीका के पूर्वी तट तक के तटों को तबाह कर दिया, जो उपरिकेंद्र से लगभग 8,500 किलोमीटर दूर था। सी. वर्तमान अनुमानों के मुताबिक भूकंप से उत्पन्न सुनामी ने 50 लाख से अधिक लोगों को मार डाला। इसके अलावा बेहिसाब शवों को समुद्र में बहा दिया गया। डी. बांग्लादेश में बहुत कम दुर्घटनाएं हुई क्योंकि भूकंप से प्रभावित फॉल्ट लाइन लगभग उत्तर दक्षिण दिशा में थी। सुनामी लहरों की सबसे बड़ी ताकत पूर्व पश्चिम दिशा में थी। सही उत्तर है सी। वर्तमान अनुमानों के मुताबिक भूकंप से उत्पन्न सुनामी ने 50 लाख से अधिक लोगों को मार डाला। इसके अलावा बेहिसाब शवों को समुद्र में बहा दिया गया। सवाल जापान के किस शहर ने सुनामी और परमाणु विकिरण का सामना किया था? A. Hiroshima, B. Tokyo, C. Fukushima, D. Kobe. सही उत्तर है सी. फुकुशिमा। सवाल भारतीय उपमहाद्वीप का उत्तर पश्चिमी क्षेत्र भूकंप गतिविधि के लिए अतिसंवेदनशील है क्योंकि ए. ज्वालामुखी गतिविधि, बी. प्लेट टेक्टोनिक गतिविधि, सी. मूंगा गठन गतिविधि, डी. उपरोक्त सभी। सही उत्तर है बी. प्लेट टेक्टोनिक गतिविधि। सवाल रिंग ऑफ फायर एक, भूकंप दो, ज्वालामुखी तीन, प्रशांत महासागर चार, जंगल की आग से जुड़ा है। नीचे दिए गए कूट की सहायता से अपना उत्तर चुनें। कोड ए एक, दो और तीन, बी दो और तीन, सी दो और चार, डी एक, दो, तीन और चार।
सही उत्तर है ए एक, दो और तीन। सवाल निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, रिक्टर स्केल एक लॉगरिदमिक स्केल है और इसलिए एक परिमाण इकाई की वृद्धि आयाम में 10 के कारक का प्रतिनिधित्व करती है। दो, रिक्टर स्केल के प्रत्येक पूर्णांक रीडिंग में पिछली पूर्णांक रीडिंग की तुलना में 100 गुना ऊर्जा होती है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। सही उत्तर है ए केवल एक। सवाल भूकंप के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भूकंप की तीव्रता मर्केली स्केल पर मापी जाती है। दो, भूकंप का परिमाण जारी ऊर्जा का माप है। तीन, भूकंप की तीव्रता सीधे तौर पर भूकंपीय तरंगों के आयाम पर निर्भर करती है। चार, रिक्टर स्केल पर प्रत्येक पूर्णांक जारी ऊर्जा में सौ गुना वृद्धि दर्शाता है। में से कौन से कथन सत्य हैं? ए एक, दो और तीन, बी दो, तीन और चार, सी एक और चार, डी एक और तीन। सही उत्तर है ए एक, दो और तीन। सवाल निम्न में से कौन सा सबसे छोटा महाद्वीप है? A Antarctica, B Asia, C Europe, D Australia. सही उत्तर है डी ऑस्ट्रेलिया। सवाल विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप हैं। ए ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, बी अंटार्कटिका और यूरोप, सी ऑस्ट्रेलिया और यूरोप, डी ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है सी ऑस्ट्रेलिया और यूरोप। सवाल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं? A Africa, B Europe, C Asia, D दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है ए अफ्रीका। सवाल क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा महाद्वीप है? A Europe, B Africa, C N America, D S America.
सही उत्तर है बी अफ्रीका। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा दिए गए महाद्वीपों का पृथ्वी की भूमि के प्रतिशत के अवरोही क्रम में सही क्रम है? ए उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप। बी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप। सी उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप, दक्षिण अमेरिका। डी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, यूरोप, दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है बी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप। सवाल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में अधिकतम प्रति व्यक्ति भूमि है? A Asia, B Europe, C N America, D Australia. सही उत्तर है डी ऑस्ट्रेलिया। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप दुनिया में उच्चतम औसत ऊंचाई वाला महाद्वीप है? ए अंटार्कटिका, बी उत्तरी अमेरिका, सी एशिया, डी दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है ए अंटार्कटिका। सवाल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप के कुल क्षेत्रफल में मैदानों का प्रतिशत सर्वाधिक है? A Asia, B Europe, C Uttar America, D दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है बी यूरोप। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? भौगोलिक क्षेत्र विशेषता। ए एबिसिनियन अरब पठार, बी एटलस उत्तर पश्चिमी पर्वत अफ्रीका, सी गुयाना दक्षिण पश्चिमी highlands Africa, D Okavango Patagonia basin. सही उत्तर है बी एटलस उत्तर पश्चिमी पर्वत अफ्रीका। सवाल दिए गए चित्र में एक, दो, तीन और चार से चिन्हित भौतिक क्षेत्र क्रमशः हैं। ए एंडीज, ब्राजीलियाई शील्ड, गुयाना हाईलैंड और Amazon basin. B Andes, Guiana highland, ब्राजीलियाई ढाल और Amazon basin. C Amazon basin, Guiana highlands, ब्राजीलियाई ढाल और एंडीज। डी गुयाना हाईलैंड, ब्राजीलियाई ढाल, एंडीज और अमेज़न बेसिन।
सही उत्तर है ए एंडीज, ब्राजीलियाई शील्ड, गुयाना हाईलैंड और अमेज़न बेसिन। सवाल नीचे दिए गए कूट से निम्नलिखित महाद्वीपों का क्षेत्रफल के अनुसार अवरोही क्रम में सही क्रम चुनिए। एक, यूरोप दो, ऑस्ट्रेलिया तीन, अफ्रीका चार, दक्षिण अमेरिका। कोड ए एक, दो, तीन, चार, बी चार, एक, तीन, दो, सी दो, एक, चार, तीन, डी तीन, चार, एक, दो। सही उत्तर है डी थ्री, फोर, वन, दो। सवाल विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है। ए हिमालय, B Andes, C Rockies, D Alps. सही उत्तर है बी एंडीज। सवाल एंडीज पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? A Australia, B Europe, C S America, D N America. सही उत्तर है सी एस अमेरिका। सवाल निम्नलिखित में से किसे पहाड़ों का सागर कहा जाता है? A Japan, B British Columbia, C दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट, डी दक्षिण पूर्व एशिया। सही उत्तर है बी ब्रिटिश कोलंबिया। सवाल विश्व की सबसे ऊंची चोटियां अधिकतर किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? ए पुराने मुड़े हुए पहाड़, बी युवा वलित पर्वत, सी अवशिष्ट पहाड़, डी ब्लॉक पहाड़ों। सही उत्तर है बी युवा वलित पर्वत। सवाल एंडीज पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? A Australia, B Europe, C दक्षिण अमेरिका, डी एशिया। सही उत्तर है सी दक्षिण अमेरिका। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है? A Rocky, B Alps, C हिमालय, D Andes.
सही उत्तर है डी एंडीज। सवाल दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं। ए ऑस्ट्रेलिया, बी दक्षिण Africa, C Antarctica, D New Zealand. सही उत्तर है डी न्यूजीलैंड। सवाल आल्प्स पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित में से किस देश का हिस्सा नहीं है? A France, B Germany, C Austria, D England. सही उत्तर है डी इंग्लैंड। सवाल यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है। A Alps, B हिमालय, C Andes, D Rocky. सही उत्तर है ए आल्प्स। सवाल श्वेत पर्वत स्थित है। A Canada, B Norway, C रूस, डी संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। सही उत्तर है डी संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। सवाल भारत और म्यांमार के बीच सीमा निर्धारण करने वाली तीन पर्वत श्रृंखलाएं हैं। ए खासी, पटकोई और अराकान योमा, बी अकाई पर्वत श्रृंखला, C great dividing range, D उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सवाल आराकान योमा स्थित हिमालय का विस्तार है। A Myanmar, B Balochistan, C Nepal, D Kashmir. सही उत्तर है ए म्यांमार। सवाल काला वन पर्वत स्थित है। A France, B Germany, C Ukraine, D रूस। सही उत्तर है बी जर्मनी। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत जर्मनी में स्थित है? ए काला वन, B Atlas, C Pyrenees, D Apennines.
सही उत्तर है ए काला वन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत राइन नदी के किनारे स्थित है? A Pyrenees, B Apennines, C Carpathian, D काला वन। सही उत्तर है डी काला वन। सवाल काला पर्वत स्थित है A Canada, B Norway, C Switzerland, D संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। सही उत्तर है डी संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। सवाल पर्वत श्रेणी जो अन्य से भिन्न है है A Alps, B Andes, C Appalachian, D हिमालय। सही उत्तर है सी एपलाचियन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा एक पुराना वलित पर्वत नहीं है? ए यूराल पर्वत, ब अरावली पर्वत, सी एंडीज पर्वत, डी एपलाचियन पर्वत। सही उत्तर है सी एंडीज पर्वत। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी तृतीयक पर्वतमाला का परिणाम नहीं है? A Kunlun, B Appalachians, C Alps, D Andes. सही उत्तर है बी एपलेचियंस। सवाल पेनाइन, यूरोप, एपलाचियन, अमेरिका और अरावली भारत किसके उदाहरण हैं? ए युवा पहाड़, बी पुराने पहाड़, सी ब्लॉक पहाड़ों, डी पहाड़ों को मोड़ो। सही उत्तर है बी पुराने पहाड़। सवाल ड्रेकेन्सबर्ग पर्वत है A Botswana, B Namibia, C दक्षिण अफ्रीका, डी जाम्बिया। सही उत्तर है सी दक्षिण अफ्रीका। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए।
सूची I A Alps, B Vosges, C Vindhya, D Fujiyama. सूची दो वन ब्लॉक पर्वत दो ज्वालामुखी पर्वत तीन वलित पर्वत चार अवशिष्ट पर्वत। Code A B C D A दो चार एक तीन, बी तीन एक चार दो, सी एक तीन दो चार, डी एक चार तीन दो। सही उत्तर है बी तीन एक चार दो।